नमस्कार दोस्तों, Examophobia के परफेक्ट थर्टी मासिक समसामयिकी सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। Examophobia आप सभी बच्चों के लिए एक परफेक्ट थर्टी नामक कार्यक्रम शुरू कर रहा है, जिसके तहत हम लोग प्रत्येक महीने की समसामयिकी को इकतीस या तीस तारीख को डिस्कस किया करेंगे। इस बार हम लोग दिसंबर के करंट अफेयर पे चर्चा कर रहे हैं। इस बार का सेशन लेट हो गया है, लेकिन ये जो जनवरी का महीना है इसके तीस या इकतीस तारीख को जनवरी का करंट अफेयर अपलोड कर दिया जाएगा। लेकिन अभी जो ये है पिछला करंट अफेयर है, इसमें काफ़ी हम लेट हैं, लेकिन फिर भी हम लोग इसको कर रहे हैं। जितने भी वनडे एग्जाम हैं और जितने भी पीसीएस एग्जाम आने वाले हैं, एमपीपीसीएस, यूपीपीसीएस, बीपीएससी, इन सभी एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर है। तो बने रहिए Examophobia YouTube Channel के साथ में। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस मिसाइल प्रणाली के स्वदेशी संस्करण के निर्यात को मंजूरी प्रदान की है? तो पहले का सही जवाब होगा डी ऑप्शन, आकाश नामक मिसाइल प्रणाली को निर्यात की मंजूरी प्रदान की गई है। पीएम मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने स्वदेशी रूप से विकसित आकाश मिसाइल प्रणाली के निर्यात को मंजूरी प्रदान की है। ये आकाश मिसाइल जो है कम दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, जो 25 किलोमीटर की दूरी में मौजूद सैन्य ठिकानों और अहम बिंदुओं की हवाई हमलों से सुरक्षा करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, दिसंबर 2020 में किस प्रमुख लैटिन अमेरिकी देश ने गर्भावस्था के चौदहवें सप्ताह तक गर्भपात को वैध करार दिया है? तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, अर्जेंटीना ने। अर्जेंटीना की सीनेट ने 30 दिसंबर 2020 को गर्भपात को वैध करार देने संबंधी विधेयक को पारित किया है। महिलाएं इस अधिकार के लिए दशकों से आंदोलन कर रही थीं। इस विधेयक में 14 सप्ताह तक की गर्भवती महिला के गर्भपात को वैधानिक करार दिया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, आकाश मिसाइल प्रणाली के स्वदेशी संस्करण के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? चार विकल्प दिए हुए हैं, इनमें से बताना है कौन सा इसमें से गलत है। पहला है, यह सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, ये बिल्कुल सही है, पीछे हम लोग पहले नंबर क्वेश्चन में देख चुके हैं। दूसरा है, इस मिसाइल को आईएएफ और भारतीय सेना में शामिल किया गया है, यह भी बिल्कुल सही है। तीसरा है, आकाश का निर्यात संस्करण वर्तमान में भारतीय सशस्त्र बलों में तैनात सिस्टम के समान है।
और चौथा है, ये भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिजाइन की गई मिसाइल प्रणाली है। तो ये स्वदेशी भी है तो ये भी सही है, यानी सी ऑप्शन बच गया है, यही सही है, यानी गलत कथन यही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौथा, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत नासिक के लिए कौन सा उत्पाद चुना गया है? नासिक कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में। तो उसके लिए कौन सा उत्पाद चुना गया है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के तहत? तो वहाँ के लिए चुना गया है वाइन को, यानी शराब को चुना गया है। सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पांचवा, पूर्वोत्तर भारत का पहला विशेषीकृत अदरक प्रसंस्करण प्लांट कहाँ स्थित है? तो पांचवें का सही आंसर है ए ऑप्शन, मेघालय में रीभुई। मेघालय के जिला रीभुई में, मेघालय का एक जिला है रीभुई, पूर्वोत्तर के पहले विशेषीकृत अदरक प्रसंस्करण प्लांट को पुनर्जीवित किया जा रहा है और 2021 की शुरुआत में इसके शुरू होने की उम्मीद जताई गई है। आगे बढ़ें, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छठवां, दिसंबर 2020 में सरकार ने किन तीन देशों में भारतीय मिशनों को खोलने की मंजूरी प्रदान की है? इसका सही जवाब है एस्टोनिया, पैराग्वे, डोमिनिकन गणराज्य में भारतीय मिशन खोले जाएंगे। तीन मिशन खोले जाएंगे जो तीन देशों में होंगे। सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सातवां, हाल ही में खबरों में रहा शूलपनेश्वर वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? शूलपनेश्वर वन्यजीव अभयारण्य गुजरात में स्थित है। बी ऑप्शन सही है। शूलपणेश्वर वन्य जीव अभयारण्य गुजरात राज्य के कहाँ पर स्थित है? नर्मदा जिले में स्थित है। इसमें पुष्पीय पौधों की लगभग 575 प्रजातियां मौजूद हैं। इसमें एक पतझड़ वन भी है जिसमें अर्ध सदाबहारी पेड़ों की बहुतायत है। इसमें बांस के पेड़ भी बहुत संख्या में पाए जाते हैं। यह अभयारण्य 607.70 वर्ग किमी क्षेत्र में फैला हुआ है। इसमें शीशम, स्लॉथ, बियर, तेंदुआ, मकाक, चौसिंगा, बार्किंग डियर, छिपकली और हर्पेटो जीव जैसे प्रजातियों की एक व्यापक किस्में मौजूद हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, देश के पहले पॉलिनेटर पार्क का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? पॉलिनेटर पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो उत्तराखंड में किया गया है। डी ऑप्शन सही है। इस पॉलिनेटर पार्क का उद्घाटन नैनीताल के हल्द्वानी में एक प्रसिद्ध तितली विशेषज्ञ पीटर स्मेटसिक ने किया है। इस पार्क को बनाने का उद्देश्य परागकण प्रजातियों के बारे में जागरूकता फैलाना और उनका संरक्षण करना है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौवां, दिसंबर 2020 में किस राज्य ने राज्य द्वारा संचालित मदरसों को समान शिक्षण संस्थानों में परिवर्तित करने के लिए एक विधेयक पारित किया है? तो ऐसा विधेयक असम सरकार ने पारित किया है। सी ऑप्शन सही है। असम विधानसभा ने सभी राज्य संचालित मदरसों को बंद करने के लिए एक बिल पारित किया है। इस बिल का नाम असम असम रिपीलिंग बिल 2020 है। इस बिल के अनुसार असम सरकार द्वारा चलाए जा रहे सभी मदरसों को 1 अप्रैल 2021 से बंद कर समान स्कूलों में परिवर्तित कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, अंडर ग्रेजुएट यानी यूजी स्तर पर कॉमन प्रवेश परीक्षा आयोजित करने के मुद्दे पर विचार करने के लिए यूजीसी ने किस समिति का गठन किया है? दसवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, आरपी तिवारी समिति का गठन किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, भारत में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के लिए किन चार राज्यों में दिसंबर 2020 में ड्राई रन आयोजित किया गया? तो ये ड्राई रन कहाँ आयोजित किया गया है? असम, आंध्र प्रदेश, पंजाब और गुजरात में। सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के लिए आरंभ में जिस आबादी समूह की पहचान की है उनमें निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? तो बारहवें का सही जवाब क्या होगा? एक तो फ्रंटलाइन कार्यकर्ताओं को दिया जा रहा है, दूसरा स्वास्थ्य देखभाल कार्यकर्ताओं को, और तीसरा किसी भी बीमारी से ग्रसित लोगों को भी दिया जा रहा है। यानी ये ऑप्शन सही है, पचास वर्ष से ऊपर के लोगों को अभी सम्मिलित नहीं किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह, आईआईटी में प्रवेश और संकाय भर्ती में आरक्षण लागू करने के लिए सुझाव देने के लिए किस समिति का गठन किया गया है? यानी आईआईटी में छात्र प्रवेश और संकाय भर्ती में आरक्षण लागू करने के लिए सुझाव देने के लिए किस समिति का गठन किया गया है? तो तेरह का सही आंसर है डी आंसर, वी रामगोपाल राव समिति का गठन किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह, किस जगह पर भारत के ऑटोनोमस नेविगेशन सिस्टम के लिए प्रथम परीक्षण स्थल तिहान की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो इसकी आधारशिला कहाँ रखी गई है? बी ऑप्शन सही है, हैदराबाद में। उनतीस दिसंबर 2020 को केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने आभासी रूप से भारत के ऑटोनॉमस नेविगेशन सिस्टम हेतु प्रथम परीक्षण स्थल तिहान आईआईटी हैदराबाद की आधारशिला रखी है। प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र स्थापित करने हेतु आईआईटी हैदराबाद के लिए 135 करोड़ रुपए भी घोषित किए गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, समर्पित फ्रेट कॉरिडोर डीएफसी के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही है?
पहला कथन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 29 दिसंबर 2020 को पूर्वी समर्पित फ्रेट कॉरिडोर के तीन सौ इक्यावन किलोमीटर लंबे न्यू खुर्जा न्यू भाऊपुर खंड का उद्घाटन किया। ये कथन बिल्कुल सही है। तीन सौ इक्यावन किलोमीटर भी है पूर्वी समर्पित फ्रेट कॉरिडोर और 29 दिसंबर 2020 को पीएम मोदी ने इसकी घोषणा की। अगला है, पूर्वी समर्पित फ्रेट कॉरिडोर सोहनेवाल में शुरू होता है और दनकुनी में समाप्त होता है। यह भी बिल्कुल सही है। अगला है, western dedicated freight corridor Uttar Pradesh की दादरी से मुंबई के जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट तक जाता है। यह भी कथन सही है, यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह, किस संगठन ने आत्मनिर्भर भारत के लिए एक्शन एजेंडा रिपोर्ट जारी की है? सोलह नंबर, सोलह का सही जवाब है D option, T I F A C ने ये रिपोर्ट जारी की है। इसका फुल फॉर्म क्या है? यानी technology information forecasting and assessment council. Next है क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारतीय नौसैनिक जहाज किल्टॉन ने सिहानो कविले पोर्ट पर मानवीय सहायता पहुंचाई जो स्थित है, कहाँ स्थित है ये पोर्ट, ये बताना है आपको। तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, कंबोडिया में स्थित है ये पोर्ट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ने किसकी इलाज के लिए पहला स्वदेशी रुथेनियम 106 प्लेक विकसित किया है? तो अठारह का सही जवाब क्या होगा? बी ऑप्शन, ब्रेन सर्जरी के लिए ये विकसित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, दिसंबर 2020 में भारत के सर्वोच्च मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो उन्नीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, लेह लद्दाख में किया गया है इसका उद्घाटन। उनतीस दिसंबर 2020 को केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने लेह लद्दाख में भारत के सर्वोच्च मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया। यह समुद्र तल से 3500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20, हांगकांग 12 क्या है? हांगकांग 12 जो है लोकतंत्र समर्थक कार्यकर्ता हैं, ये ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, किस संगठन ने हमारे घर से आपके घर तक अभियान शुरू किया है? हमारे घर से आपके घर तक अभियान किस संगठन ने शुरू किया है? तो 21 का सही जवाब है सी ऑप्शन, ट्राइफेड ने शुरू किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, न्यूमोसिल के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? पहला है, यह भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित न्यूमोकोकल वैक्सीन है। दूसरा है, इसे भारत बायोटेक द्वारा विकसित किया गया है। और तीसरा है, यह निमोनिया के साथ ही मेनिनजाइटिस और सेप्सिस को भी लक्षित करेगी। तो बाईस का सही आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन सही है। पहला और तीसरा कथन सत्य है। ये भारत बायोटेक द्वारा नहीं बनाया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेईस, हाल ही में ट्राइबल इंडिया आउटलेट पर किस जनजाति के उत्पाद जॉइंट रॉक बी हनी को जोड़ा गया है? तो तेईस का सही जवाब है बी ऑप्शन, तमिलनाडु की मलयाली जनजाति के जो है उत्पाद को जोड़ा गया है ट्राइबल इंडिया आउटलेट पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, दिसंबर 2020 में कितने भारतीय समुद्र तटों पर अंतर्राष्ट्रीय ब्लू फ्लैग फहराए गए? तो चौबीस का सही जवाब क्या होगा? बी ऑप्शन, आठ ब्लू फ्लैग फहराए गए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, counting the cost 2020 a year of climate breakdown report के अनुसार वर्ष 2020 में जलवायु परिवर्तन से होने वाली घटनाओं के कारण किस घटना का विश्व स्तर पर अधिकतम लोगों की मौत हुई? तो 25 का सही जवाब है सी ऑप्शन, चक्रवात अम्फान के कारण जो है तेरह बिलियन डॉलर का लॉस हो गया। और काफ़ी लोग इसमें मारे भी गए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, अट्ठाईस दिसंबर 2020 को कहाँ पर नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड का विस्तार किया गया है? तो इसका विस्तार दिल्ली मेट्रो में किया गया है। इसके तहत दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन नई दिल्ली से द्वारका सेक्टर 21 के लिए 28 दिसंबर 2020 से शुरू हुई 23 किलोमीटर लंबी एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड को स्वीकार किया जाएगा। नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड की सेवा शुरू होते ही यात्रियों को स्मार्ट कार्ड या टोकन लेने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि वो अपने रुपे कार्ड के माध्यम से ही सफ़र कर पाएंगे। यात्री जैसे ही कार्ड को पंच करेंगे, अकाउंट से पैसे कट जाएंगे। जिस तरीके से आप जो है मेट्रो कार्ड इस्तेमाल करते हैं, उसी तरीके से रुपे कार्ड को भी इस्तेमाल किया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किस राज्य ने महामारी श्रेणी के तहत डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020 जीता है? तो ये अवार्ड बिहार को मिला है, बी ऑप्शन सही है। कोरोना वायरस लॉकडाउन पीरियड में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने क्षेत्र के प्रवासी लोगों के लिए एक हज़ार रुपये जो है उनके डिजिटल माध्यम से उनके अकाउंट में डाले थे, उसी के लिए ये अवार्ड प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, हाल ही में किस राज्य ने जरी जरदोजी शिल्प को बढ़ावा देने के लिए राग भोपाली प्रदर्शनी का आयोजन किया है?
तो 28 का सही जवाब है बी ऑप्शन, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस, किसे आईसीसी की ओडीआई और टी ट्वेंटी दस की टीमों के कप्तान के रूप में नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, एम एस धोनी को नामित किया गया है कप्तान के रूप में, जबकि टेस्ट के लिए विराट कोहली को नामित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीस, आर्या राजेंद्रन ने किस नगर निगम की सबसे युवा मेयर के रूप में शपथ ली है? तो तीस का सही जवाब क्या होगा? बी ऑप्शन, तिरुवनंतपुरम से वे मेयर चुनी गई हैं। हाल ही में केरल की आर्या राजेंद्रन भारत की सबसे युवा मेयर बन गई हैं। वे मात्र 21 वर्ष की हैं। आर्या राजेंद्रन ने हाल ही में तिरुवनंतपुरम शहर की मेयर के रूप में शपथ ली है। आर्या राजेंद्रन सीपीएम के नेतृत्व वाले लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट से संबंध रखती हैं। उन्होंने तिरुवनंतपुरम शहर का मेयर बनने के लिए 100 सदस्यीय परिषद में कुल अट्ठानवे मतों में से चौवन वोट हासिल किए हैं। आर्या राजेंद्रन ने मुंडवान मुगल वार्ड से स्थानीय निकाय चुनाव नगर निगम का जीता है। उन्होंने अपने प्रतिद्वंदी को पाँच सौ उनचास मतों से हराया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में 8000 नामघरों को वित्तीय अनुदान वितरित किया है? तो इकतीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, असम में। वे अभी हाल ही में होने वाले असम चुनाव के मद्देनजर असम के दौरे पे गए थे, तभी उन्होंने 8000 नामघरों को वित्तीय अनुदान देने की घोषणा की है। अगला है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, दिसंबर 2020 में किस जगह मराठवाड़ा रेल कोच कारखाना को प्रारंभ किया गया है? मराठवाड़ा रेल कोच कारखाना को प्रारंभ किया गया है, तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, लातूर में प्रारंभ किया गया है। सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, किसान रेल के संदर्भ में कौन से कथन सत्य हैं? पहला है, प्रधानमंत्री ने संगोला से शालीमार के बीच सौवें किसान रेल को हरी झंडी दिखाई, तो सौवीं किसान रेल संगोला से शालीमार के बीच में चलाई गई। पहला कथन है, ये कथन तैंतीस का ये कथन सत्य है। और दूसरा है, प्रथम किसान रेल को अगस्त 2020 में देवलाली से दानापुर के बीच में चलाई गई, तो दानापुर कहाँ पड़ता है? बिहार में, देवलाली महाराष्ट्र में, तो दोनों ही कथन सत्य हैं। सौवीं ट्रेन कब चलाई गई है? 28 दिसंबर 2020 को महाराष्ट्र में संगोला से पश्चिम बंगाल में शालीमार तक सौवीं किसान रेल को चलाया गया। इस रेलगाड़ी में फूल गोभी, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, सहजन, मिर्च, प्याज जैसी सब्जियां और फल वगैरह भरे हुए थे। वहीं पहली किसान रेल 7 अगस्त 2020 को देवलाली से दानापुर के बीच में शुरू की गई थी, जिसे बाद में मुजफ्फरपुर तक बढ़ा दिया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, ऊधम सिंह जिनकी हाल ही में जयंती मनाई गई, किस लिए जाने जाते हैं वे?
तो चारों ऑप्शन में से बताने हैं, तो ये जो है माइकल डायर की हत्या के रूप में जाने जाते हैं, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, centre for economics and business research के अनुसार दो कथन दिए हुए हैं कि इस रिसर्च के अनुसार दोनों में से कौन से कथन सत्य हैं। वर्ष 2028 में अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए चीन विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी, ये कथन सत्य है, इस रिपोर्ट में ये कहा गया है। वहीं दूसरा कथन है, वर्ष 2028 तक भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। तो 2028 तक नहीं, इसमें बोला गया है 2030 तक, तो ये कथन तो गलत हो गया, यानी ए ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला ही कथन सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, दिसंबर 2020 में बेहट में तानसेन संगीत समारोह आयोजित किया गया, ये कहाँ स्थित है? तो तानसेन संगीत समारोह जो बेहट में आयोजित किया गया, तो बेहट कहाँ स्थित है? तो ये ग्वालियर में स्थित है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, किस बैंक को पुनर्पूंजीकृत करने के लिए केंद्र सरकार ने 5,500 करोड़ रुपए के विशिष्ट जीरो कूपन बॉन्ड जारी किए हैं? तो इसका सही जवाब है B option, Punjab and Sind bank के लिए सरकार ने 5,500 करोड़ रुपए के विशिष्ट जीरो कूपन बॉन्ड जारी किए हैं। भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को 12% की पूंजी पर्याप्तता अनुपात बनाए रखने के लिए पंजाब एंड सिंध बैंक को 5,500 करोड़ रुपए के विशिष्ट जीरो कूपन बॉन्ड जारी किए गए हैं सरकार द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, पीएम मोदी ने किस लाइन पर भारत की पहली बिना ड्राइवर के चलने वाली मेट्रो ट्रेन के परिचालन का उद्घाटन किया है? तो अड़तीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, दिल्ली मेट्रो की मेजेंडा लाइन में बिना ड्राइवर के चलने वाली मेट्रो का उद्घाटन किया गया है। इसकी दूरी अड़तीस किलोमीटर लंबी है और इसकी शुरुआत 28 दिसंबर 2020 को किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, पोर्टुलाका लालजी एक नई खोजी गई प्रजाति किसकी है? तो ये प्रजाति है जंगली सूरजमुखी की, डी ऑप्शन सही है। यह प्रजाति आंध्र प्रदेश के प्रकाशम जिले में खोजी गई है। सन रोज रॉक रोज परिवार से संबंध रखती है ये प्रजाति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चालीस, दिसंबर 2020 में किस देश की संसद सेनेट को बजट पारित करने की समय सीमा को पूरा करने में विफल रहने के बाद भंग कर दिया गया?
तो कहाँ की संसद को भंग किया गया है? याद रखने वाली बात है क्योंकि उसी महीने में नेपाल की संसद को भी भंग किया गया है, जहाँ के जहाँ के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने अपना इस्तीफा दे दिया था। तो वहाँ किसी और कारण से हुआ था, यहाँ किसी और कारण से हुआ। तो याद रखिएगा कि बजट के ये मेन इशू रखिएगा बजट पारित करने के समय। तो इसका सही जवाब है चालीस का सी ऑप्शन, इजराइल ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान डेटा सेंटर कहाँ स्थित है? तो इकतालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, बायलू में स्थित है, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, भारत का पहला hot air balloon wild life safari launch किया गया, कहाँ पर लॉन्च किया गया ये बताना है आपको। तो बयालीस का सही आंसर है डी, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में लॉन्च किया गया। मध्य प्रदेश के वन मंत्री विजय शाह द्वारा विश्व प्रसिद्ध बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में भारत की पहली hot air balloon wild life safari launch की गई। साथ ही उन्होंने कहा कि गतिविधि बफर क्षेत्र तक ही सीमित रहेगी और लोग बाघ, तेंदुए और भारतीय भालू और अन्य जंगली जानवरों को ऊंचाई से देख पाएंगे, इसीलिए इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, किस राज्य कैबिनेट ने धार्मिक स्वतंत्रता विधेयक 2020 को मंजूरी दी है? तो 43 का सही आंसर है सी ऑप्शन, मध्य प्रदेश ने। इससे पहले उत्तर प्रदेश लागू कर चुका है अपने यहाँ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चवालीस, दिसंबर 2020 में बिहार में कितने नगर परिषदों को नगर निगमों के रूप में अपग्रेड कर दिया गया? तो चवालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, पाँच जो है नगर परिषदों को नगर निगम में अपग्रेड कर दिया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, इसरो के उस पोर्टल का नाम क्या है जिस पर आम जनता के लिए चंद्रयान टू डेटा जारी किया गया? तो उसका नाम है प्रधान, प्रधान नाम है उसका, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, नीति आयोग द्वारा लॉन्च किया गया भारत का अपना क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? तो छियालीस का सही आंसर होगा C option, Digi box, C option सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, तसोकार आर्द्रभूमि के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? पहला कथन है यह भारत का बयालीसवां रामसर आर्द्रभूमि स्थल है। वहीं दूसरा है यह केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का एकमात्र रामसर आर्द्रभूमि स्थल है। तो सैंतालीस का सही जवाब क्या होगा? पहला कथन तो सत्य है कि बयालीसवां है, लेकिन लद्दाख का दूसरा जो है रामसर आर्द्रभूमि स्थल है, यानी ए ऑप्शन सही है, केवल पहला। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, भारत ने किस देश के एक न्यायालय में वोडाफोन कर मामले पर अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता न्यायाधिकरण के निर्णय को चुनौती दी है?
तो सिंगापुर के न्यायालय में वोडाफोन के कर मामले पर भारत ने चुनौती दी है। सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, किस तिथि से सभी वाहनों के लिए फास्टैग अनिवार्य कर दिया गया है? तो एक जनवरी 2021 से ये अनिवार्य किया गया है सभी वाहनों के लिए। डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास, किस राज्य में जोमी प्रजातीय समूह ने अलग जोलैंड प्रादेशिक परिषद के गठन की मांग की है? तो पचास का सही जवाब है बी ऑप्शन, मणिपुर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो इक्यावन का सही जवाब है सी, गुजरात में स्थापित की जाएगी। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने की प्रबल संभावना है इस क्वेश्चन की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बावन, मस्तिष्क को खाने वाले उस अमीबा का नाम क्या है जिसने अमेरिका में लोगों को संक्रमित किया है? अब यहाँ पे पूछ रहा है मस्तिष्क को खाने वाले अमीबा का नाम। तो बावन का सही जवाब है बी ऑप्शन, नेगलेरिया फाउलेरी नाम है उस अमीबा का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरपन, I N S V बुलबुल नामक नौकायन अभियान को हरी झंडी दिखाई, कहाँ से दिखाई गई है ये बताना है आपको। तो तिरपन का सही जवाब है ए ऑप्शन, कोच्चि से एंड्रोथ द्वीप के मध्य ये बुलबुल नामक नौकायन अभियान शुरू किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, मिशन सागर थर्ड के तहत किस नौसैनिक जहाज ने वियतनाम के हो ची मिन्ह सिटी में राहत सामग्री पहुंचाई थी? तो चौवन का सही जवाब है सी ऑप्शन, I N S Kiltan ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन, किस केंद्रीय मंत्रालय ने ई संपदा वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो आवास और शहरी मंत्रालयों के मंत्रालय ने ई संपदा वेब पोर्टल लॉन्च किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में दिसंबर 2020 में इफ्को संयंत्र में अमोनिया की रिसाव से दो अधिकारियों की मृत्यु हो गई? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, प्रयागराज में। एक तो मैनेजर ही थे, बी ऑप्शन सही है यहाँ पर प्रयागराज, प्रयागराज के फूलपुर में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, वह जगह कहाँ स्थित है जहाँ वैज्ञानिकों को अद्वितीय व्हेल गीत के आधार पर ब्लू व्हेल की पहले से अज्ञात आबादी के प्रमाण मिले हैं?
तो सत्तावन का सही जवाब है ए ऑप्शन, पश्चिमी हिंद महासागर से इसके प्रमाण मिले हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, M R S A M सैन्य संस्करण के संदर्भ में कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन है इसका समन्वित परीक्षण केंद्र चांदीपुर में परीक्षण किया गया, जो कि यह पहला परीक्षण था, तो यह कथन सही है। दूसरा है यह जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, यह भी कथन सत्य है। इसे भारत एवं इजराइल ने संयुक्त रूप से विकसित किया है, यह भी कथन सत्य है, यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा, तीनों कथन सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ, दिसंबर 2020 में किस नाम से अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान साहित्य महोत्सव आयोजित किया गया? तो उनसठ का सही जवाब है बी ऑप्शन, विज्ञानिका नाम से अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान साहित्य महोत्सव आयोजित किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर साठ, अनुसूचित जाति से संबंधित छात्रों के लिए मैट्रिकोत्तर छात्रवृत्ति के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? पहला कथन है यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है, यह सही है, केंद्र द्वारा लॉन्च की गई योजना है। दूसरा है केंद्र सरकार निवेश का साठ प्रतिशत खर्च करेगी, ये भी सही है। इस स्कीम के अंतर्गत छात्रों को वित्तीय सहायता डीबीटी मोड के माध्यम से प्रदान की जाएगी, ये भी सही है। और तीसरा है योजना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध नहीं होगी, ये कथन गलत है, ऑनलाइन पे भी उपलब्ध होगी। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ, दिसंबर 2020 में किस टाइगर रिजर्व से राजाजी टाइगर रिजर्व में बाघ को लाया गया? तो इकसठ का सही जवाब है B option, Jim Corbett park से राजाजी टाइगर रिजर्व में बाघ को लाया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बासठ, केंद्र सरकार ने अपनी चार फिल्म मीडिया इकाइयों को किस इकाई में विलय करने का निर्णय लिया है? तो बासठ का सही आंसर है ए ऑप्शन, राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम में जो है चारों इकाइयों का विलय हो गया है, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, दिसंबर 2020 में जारी दिशा निर्देशों के अनुसार डीटीएच के लिए नया लाइसेंस कितने वर्षों के लिए जारी किया जाएगा? तो तिरसठ का सही जवाब है डी ऑप्शन, बीस वर्षों के लिए ये डायरेक्ट टू होम यानी डीटीएच के लिए लाइसेंस जारी किए जाएंगे बीस वर्षों के लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, किस राज्य सरकार ने जल्लीकट्टू को राज्य के सभी हिस्सों में आयोजित करने की अनुमति प्रदान की है? तो चौंसठ का सही जवाब है सी ऑप्शन, तमिलनाडु ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, इसरो ने किस संस्था में एक क्षेत्रीय शैक्षणिक केंद्र अंतरिक्ष स्थापित करने की घोषणा की है?
तो ये जो है आईआईटी बीएचयू में स्थापित किया जाएगा, बी ऑप्शन सही है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छाछठ, राजस्थान में वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी द्वारा किस पक्षी प्रजाति के संरक्षण के लिए फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर स्थापित किए गए हैं? फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर स्थापित किए गए हैं, तो कहाँ पर स्थापित किए गए हैं? तो छाछठ का सही जवाब है C option, great Indian bustard. Great Indian bustard wild life conservation society द्वारा पक्षी प्रजाति के संरक्षण के लिए फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर स्थापित किए गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सड़सठ, वित्तीय सुधार और उपभोक्ता संरक्षण के लिए किसे अमेरिका में राष्ट्रीय आर्थिक परिषद के उपनिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सड़सठ का सही जवाब है डी ऑप्शन, भारत राममूर्ति को जो है नियुक्त किया गया है उपनिदेशक के पद पर। अमेरिका में राष्ट्रीय आर्थिक परिषद के उपनिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, किस देश की संसद ने तिब्बती नीति और समर्थन अधिनियम पारित किया है? तो अड़सठ का सही जवाब क्या होगा? ए ऑप्शन, यूएसए ने इसको पारित किया है, ए ऑप्शन सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, किस कंपनी ने भारत का पहला field ready electric tractor Tiger electric launch किया है? तो 69 का सही जवाब है सी ऑप्शन, सोनालिका ने लॉन्च किया है, सोनालिका ट्रैक्टर ने इसको लॉन्च किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर, किस राज्य में यात्रियों और पर्यटकों के लिए पहली बार प्रवेश निकास केंद्र का उद्घाटन री भोई जिले में किया गया है? तो यहाँ पर री भोई जिला पता चल जाएगा तो आंसर पता चल जाएगा। तो सत्तर का सही जवाब है ए ऑप्शन, मेघालय में जो है इसका उद्घाटन हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, दिसंबर 2020 में पाकिस्तानी और चीनी एयरफोर्स के बीच आयोजित संयुक्त हवाई अभ्यास को क्या नाम दिया गया था? तो इकहत्तर का सही जवाब है eagle dash ten, D option सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, किस राज्य ने कस्बों और शहरों में दीनदयाल क्लिनिक खोलने की घोषणा की है? तो इसका सही जवाब है डी ऑप्शन, गुजरात सरकार ने इसकी घोषणा की है दिल्ली के मोहल्ला क्लिनिक की तर्ज पे दीनदयाल क्लिनिक खोलने की। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, किस देश के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सर्वोच्च अलंकरण the Legion of Merit degree of commander से सम्मानित किया गया है?
तो तिहत्तर का सही जवाब है डी ऑप्शन, यूएसए के। ये जो है सम्मान यूएसए का है, the Legion of Merit degree of commander, जिससे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, मोतीलाल वोरा जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो वे जो है मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे, कांग्रेस नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल, साथ में वे उत्तर प्रदेश के राज्यपाल भी रह चुके हैं। उनका तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्होंने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री और 2002 से 2020 तक छत्तीसगढ़ से राज्यसभा के रूप में भी निर्वाचित हुए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर, किस देश में कोरोना वायरस फैलने से रोकने के लिए लाखों मिंक को मार दिया गया था? तो पिछहत्तर का सही जवाब है डी ऑप्शन, डेनमार्क में किया गया कि लाखों मिंकों को मार दिया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, भारत में तेंदुए की स्थिति पर 2018 की रिपोर्ट के बारे में कौन से कथन सही हैं? तो पहला कथन है भारत में अब बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुए हो गए हैं और उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा तेंदुए अनुमानित किए गए हैं। तो बताना है कि दोनों में से कौन से कथन सत्य हैं, ये दोनों सही हैं। तो छिहत्तर का सही जवाब क्या है? केवल पहला ही कथन सत्य है कि इसमें जो है बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुए हैं। वहीं तीन हज़ार चार सौ इक्कीस तेंदुओं के साथ में मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा तेंदुआ पाए जाते हैं। और ये रिपोर्ट पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर द्वारा जारी की गई, जिसके तहत बारह हज़ार आठ सौ बावन तेंदुए भारत में पाए जाते हैं। और ये रिपोर्ट 21 दिसंबर 2020 को जारी की गई। इससे पहले 2014 में जारी की गई थी, तब 7,910 तेंदुए ही भारत में थे। इस अवधि में तेंदुओं की संख्या में साठ फीसदी की बढ़ोतरी भी हुई है और तीन हज़ार चार सौ इक्कीस तेंदुओं के साथ मध्य प्रदेश पहले पायदान पर है। वहीं कर्नाटका में एक हज़ार सात सौ तिरासी तेंदुए हैं और तीसरे पायदान पर महाराष्ट्र है, जहां पर एक हज़ार छः सौ नब्बे तेंदुए पाए गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, दक्षिण भारत में बंदरों के लिए पहला बचाव और पुनर्वास केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो सतहत्तर का सही जवाब है डी ऑप्शन, तेलंगाना में किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, बिहार सरकार ने ग्वारीडीह ग्राम के पुरातात्विक स्थल को बचाने के लिए किस नदी के मार्ग को बदलने का निर्णय लिया है? तो यहाँ पे सही जवाब है सी ऑप्शन, कोसी नदी के मार्ग को बदलने का निर्णय लिया गया है। अगला है क्वेश्चन नंबर 79, दिसंबर 2020 में किस राज्य में शिगेला संक्रमण के मामले सामने आए हैं?
तो ये शिगेला संक्रमण के मामले केरल में सामने आए थे, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की गई है? सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो ये, ये योजना जम्मू कश्मीर में शुरू की गई है, डी ऑप्शन सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर इक्यासी, यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में किस देश की हॉकर खाद्य संस्कृति को शामिल किया गया है? यह हॉकर खाद्य संस्कृति किस देश की है ये बताना है आपको। तो इक्यासी का सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, सिंगापुर की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयासी, नासा ने किस देश के साथ गेटवे संधि पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बयासी का सही जवाब हो जाएगा सी, कनाडा के साथ मिलके उसने गेटवे संधि पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरासी, ब्रिटेन में दिसंबर 2020 में चर्चा में आया नोवल कोरोना वायरस के नया वेरिएंट का क्या नाम था? तो नए वेरिएंट का नाम बी वन वन सेवन था, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 84, आरबीआई ने किस राशि से अधिक के चेक लेन देन के लिए पॉजिटिव पे सिस्टम की शुरुआत की है? पॉजिटिव पे सिस्टम की शुरुआत की है तो 84 का सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन, पचास हज़ार रुपये से अधिक की चेक के द्वारा लेन देन पर पॉजिटिव पे सिस्टम की शुरुआत की है। बैंकिंग फ्रॉड पर लगाम लगाने के लिए इन नियमों पर बदलाव किया गया है। आरबीआई ने 1 जनवरी 2021 से चेक के लिए पॉजिटिव पे सिस्टम लागू किया है। इस सिस्टम के तहत पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा के भुगतान वाले चेक को रिकन्फर्म करना पड़ेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, अशोक नगर नामक तेल गैस क्षेत्र किस राज्य का प्रथम तेल गैस उत्पादन क्षेत्र है? तो पिचासी का सही जवाब है सी ऑप्शन, पश्चिम बंगाल। और ये अशोकनगर कहाँ पड़ता है? चौबीस परगना पश्चिम बंगाल में पड़ता है, सी ऑप्शन सही है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियासी, ease of doing business ranking 2018 में किस देश की रैंकिंग को हाल में संशोधन के पश्चात कम कर दिया गया है? तो इसमें सुधार किया गया है तो चीन को सात रैंक पीछे कर दिया गया है, सी ऑप्शन सही है। वहीं भारत की रैंकिंग नहीं बदली गई है, लेकिन चीन की रैंकिंग को सात रैंक पीछे कर दिया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 87, किस राज्य ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति और भूमि संबंधी विवादों पर अंकुश लगाने के लिए वरासत अभियान शुरू किया है? तो ये वरासत अभियान जो है उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, चंद्रमा की सतह से वापस पृथ्वी पर नमूना लाने वाले तीन देश कौन से हैं?
तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, यूएसए, सोवियत संघ और चीन। बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 89, यूएसएफडीए ने आनुवंशिक रूप से संवर्धित किस जानवर को अमेरिका में भोजन और चिकित्सा उपयोग के लिए अनुमोदित किया है? तो 89 का सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन, सुअर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90, मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में कौन से कथन सत्य हैं? पहला कथन है ये एमनेस्टी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है। दूसरा है भारत को एक सौ बासठ देशों में 111वें स्थान पर रखा गया है। तीसरा है सूचकांक में न्यूजीलैंड पहले स्थान पर है। तो 90 का सही आंसर क्या होगा ये बताना है आपको। तो 90 का सही आंसर है दूसरा और तीसरा कथन सत्य है और पहला कथन गलत है। इस सूचकांक को कनाडा के फ्रेजर इंस्टीट्यूट और काटो इंस्टीट्यूट ने जारी किया है, यानी पहला कथन तो गलत हो गया। मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 नागरिक, आर्थिक और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की एक वैश्विक रैंकिंग है। इस सूचकांक में व्यक्तिगत, नागरिक और आर्थिक स्वतंत्रता के 76 संकेतकों के आधार पर एक सौ बासठ देशों की रैंकिंग दी जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 91, उत्तर प्रदेश के किस शहर में दिसंबर 2020 में 23वें हुनर हाट का उद्घाटन किया गया? तो 23वें हुनर हाट का उद्घाटन रामपुर में किया गया, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 92, हाल ही में चीन में विदेशियों के लिए आरंभ दुनिया के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का क्या नाम है? तो दुनिया के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का नाम फास्ट है, बी ऑप्शन सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर 93, कौन सा देश अगले दो ओलंपिक खेलों में अपना नाम, ध्वज और राष्ट्रगान का उपयोग नहीं कर पाएगा? तो 93 का सही जवाब है डी ऑप्शन, रूस जो है अगले दो ओलंपिक तक अपना नाम, ध्वज और राष्ट्रगान का उपयोग नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 94, किस राज्य ने उन सरकारी कार्यालयों को ग्रीन घोषित किया है जो पर्यावरण के अनुकूल गतिविधियों का पालन करते हैं? तो ऐसा राज्य है केरल, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 95, पावर सेक्टर में कौशल विकास के लिए पहला उत्कृष्टता केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, गुरुग्राम हरियाणा में स्थापित किया गया है पहला उत्कृष्टता केंद्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 96, हाल ही में चर्चा में रहा मिशन पूर्वोदय किससे संबंधित है? तो मिशन पूर्वोदय किससे संबंधित है? तो 96 का सही जवाब है बी ऑप्शन, इस्पात क्षेत्र से संबंधित है मिशन पूर्वोदय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 97, मानव विकास रिपोर्ट 2020 के बारे में कौन से कथन सही हैं? पहला कथन है एक सौ नवासी देशों में एक सौ इकतीसवें पायदान पर है भारत, वहीं आइसलैंड सबसे ऊपर है, दूसरा कथन है, और इस रिपोर्ट को यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। तो सत्तानवे का सही जवाब है ए ऑप्शन, पहला और तीसरा सही है। एक सौ इकतीसवें पायदान पर भारत है और यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है, जबकि यहाँ कह, कह रहा है कि आइसलैंड सबसे ऊपर है, यहाँ पर आइसलैंड नहीं नॉर्वे जो है सबसे ऊपर है, तो इसलिए दूसरा कथन गलत हो गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, दिसंबर 2020 में भारत और बांग्लादेश के प्रधानमंत्रियों द्वारा संयुक्त रूप से किस रेलवे लिंक का उद्घाटन किया गया? तो किस रेलवे लिंक का उद्घाटन किया गया? अट्ठानवे का सही जवाब है C option, Haldibari Chilahati railway link का उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, आरबीआई द्वारा पहला स्वचालित बैंक नोट प्रसंस्करण केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये स्वचालित बैंक नोट प्रसंस्करण केंद्र जो है जयपुर में स्थापित किया जाएगा, जयपुर राजस्थान में, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सौ, किस देश ने दिसंबर में भारत को मुद्रा हेरफेर यानी करेंसी मैनिपुलेटर्स वाले देशों की निगरानी सूची में शामिल किया है? तो सौवें का सही जवाब है बी ऑप्शन, यूएसए ने सम्मिलित किया है भारत को मुद्रा हेरफेर वाले देशों की निगरानी सूची में। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर 101, देश का पहला शहर कौन सा है जहां उत्पीड़ितों को दोषियों द्वारा आर्थिक क्षतिपूर्ति दी जाएगी? तो 101 का सही जवाब है बी ऑप्शन, दिल्ली में दिया जाएगा, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, निम्नलिखित में से किसे पहला टाइम किड ऑफ ईयर घोषित किया गया है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, गीतांजलि राव को जो है टाइम किड ऑफ ईयर घोषित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन, deferred action for childhood arrival किस देश का कार्यक्रम है? तो ये कार्यक्रम यूएसए का है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, बांग्लादेश ने किस देश के साथ अपना पहला तरजीही व्यापार समझौता किया है? तो इसका सही जवाब क्या है? डी ऑप्शन, भूटान के साथ बांग्लादेश ने अपना पहला तरजीही व्यापार समझौता किया है। कब किया है? 6 दिसंबर 2020 को। इस समझौते के तहत बांग्लादेश के 100 उत्पादों को और भूटान के 34 उत्पादों को एक दूसरे के बाजारों में शुल्क मुक्त प्रवेश दिया जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 105, निम्नलिखित में से किनकी पुण्यतिथि 6 दिसंबर 2020 को महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाया गया? तो 105 का सही जवाब है डी ऑप्शन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि को महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में मनाया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 106, हार्मोनाइज सिस्टम कोड का उपयोग निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में किया जाता है? तो 106 का सही जवाब है ए ऑप्शन, खादी उत्पादों के निर्यात के क्षेत्र में किया जाता है।
अगला है क्वेश्चन नंबर 107, एक दिवसीय क्रिकेट में सर्वाधिक तेज गति से 12,000 रन पूरे करने का सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड किसने तोड़ा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन विराट कोहली। विराट कोहली ने वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज 12,000 रन पूरे करने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है। उन्होंने इस मामले में मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर को भी पीछे छोड़ दिया है। जहां विराट कोहली ने 242वीं पारी में ही ये मुकाम हासिल कर लिया, वहीं सचिन तेंदुलकर को इतने ही रन बनाने के लिए 300 पारियों का इंतजार करना पड़ा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, किस देश में भाषण चार द्वीप स्थित है जहां रोहिंग्या शरणार्थियों का पुनर्वास कराया गया है? तो 108 का सही जवाब है बी ऑप्शन बांग्लादेश में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 109, किस उपलक्ष्य में 4 दिसंबर को नौसेना दिवस आयोजित किया जाता है? 109 का सही जवाब है B option operation Trident. Operation Trident के तहत 4 दिसंबर 1971 को भारतीय नौसेना ने पाकिस्तान के कराची नौसैनिक अड्डे पर हमला बोल दिया था। इस ऑपरेशन की सफलता को ध्यान में रखते हुए ही 4 दिसंबर को हर साल नौसेना दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 110वां, वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो पहला कथन है यह सूचकांक एमनेस्टी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है। यह कथन गलत है। ये ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स जो है भारत को 2019 में आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित देशों की सूची में 8वें स्थान पर रखता है और इसको institute for economics and peace द्वारा जारी किया जाता है। इसका मुख्यालय ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में है। दूसरा कथन है भारत आतंकवाद से ग्रसित विश्व का 8वां देश है। ये बिल्कुल सही है। अफगानिस्तान को सूचकांक में पहला स्थान मिला है, ये भी सही है, यानी बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 111, ये आप लोग देख लीजिएगा, उसका डिस्क्रिप्शन है। निम्नलिखित में से किसी संयुक्त राष्ट्र नारकोटिक्स ड्रग्स पर एकल कन्वेंशन 1961 की अनुसूची 4 से हटा दिया गया है? तो 111 का सही जवाब है डी, कैनबिस को हटा दिया गया है, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 112, जीएसटी एक्ट 2017 की किस धारा के तहत लॉटरी, जुआ एवं बेटिंग को कर योग्य माना गया है? तो 112 का सही जवाब है ए ऑप्शन, धारा 252 के तहत इसको कर योग्य माना गया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 113, मलयन विशाल गिलहरी जो हाल ही में चर्चा का केंद्र बनी थी प्रजाति है, वह कहाँ की स्थानिक प्रजाति है? तो 113 का सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन, पूर्वोत्तर भारत की वो नेटिव प्रजाति है। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण ने अपने अध्ययन में अनुमान जताया है कि 2050 तक भारत में मलय विशालकाय गिलहरियों की संख्या में 90% की गिरावट आ सकती है। भारत में ये गिलहरियाँ पूर्वोत्तर के जंगलों में पाई जाती हैं और वर्तमान में पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और अरुणाचल प्रदेश, मेघालय तथा नागालैंड के कुछ हिस्सों में पाई जाती हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 114, किस राज्य के सरकारी स्कूल शिक्षक को वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है? तो बताना है आपको कि किस स्कूल के शिक्षक को जो है वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है। तो 114 का सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन, महाराष्ट्र के। महाराष्ट्र के सोलापुर जिले के एक प्राथमिक स्कूल शिक्षक को बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए 2020 का वैश्विक शिक्षक पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115, India innovation network initiative के तहत पहला ग्लोबल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कौन सा है? तो 115 का सही जवाब है डी ऑप्शन, आईआईटी रोपड़ है। डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 116, किस राज्य के नोंगपोक सेकमाई पुलिस स्टेशन को देश में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला पुलिस स्टेशन चुना गया है? तो 116 का सही जवाब है ए ऑप्शन, मणिपुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 117, दिसंबर 2020 में किस देश ने एच एल टू एम टोकामाक नाम से कृत्रिम सूर्य के सफलतापूर्वक संचालन की घोषणा की है? तो ये कृत्रिम सूरज को सफलतापूर्वक किसने संचालित किया है? तो 117 का सही जवाब है डी ऑप्शन, चीन ने किया है। तकनीक के मामले में चीन ने अमेरिका, रूस और जापान जैसे विकसित देशों को भी पछाड़ दिया है। चीन के वैज्ञानिकों ने कृत्रिम सूरज परमाणु संलयन रिएक्टर को सफलतापूर्वक दुनिया में दूसरे सूरज के दावे को सच कर दिखाया है। ये ऐसा परमाणु फ्यूजन है जो असली सूरज से कई ज़्यादा गुना ऊर्जा उत्पन्न करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 118, दिसंबर 2020 में निम्नलिखित में से किसे international association of insurance supervisor की सदस्यता प्राप्त हुई है? की सदस्यता प्राप्त हुई है। तो 118 का सही जवाब है ए ऑप्शन, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण को जो है international association of insurance supervisor की सदस्यता प्राप्त हुई है और इसका गठन उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था और यहाँ पर सत्तानवे फीसदी इंश्योरेंस प्रीमियम की हिस्सेदारी रखता है ये और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 119, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ फाइजर बायोटेक टीका के उपयोग को अनुमति देने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, यूके बना है, बी ऑप्शन सही है।
कंपनी ने कहा है कि उसका जो टीका है पचानवे पचानवे फीसदी कारगर टीका है कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए। और ये कहाँ की कंपनी है? अमेरिका की दवा कंपनी है फाइजर। और इसने जर्मन कंपनी बायोएनटेक के साथ मिलकर इस टीके को विकसित किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 120, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बॉन्ड जारी करने वाला उत्तर प्रदेश का पहला शहर कौन सा है? तो पहला शहर जो है लखनऊ है, डी ऑप्शन सही है। लखनऊ नगर निगम का बॉन्ड बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध हो गया है। लखनऊ नगर निगम का बॉन्ड 200 करोड़ रुपए का है तथा लखनऊ नगर निगम बॉन्ड जारी करने वाला उत्तर भारत का पहला नगर निगम भी बन गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 121, निम्नलिखित में से किसने five star village scheme launch की है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, इंडिया पोस्ट ने। हाल ही में भारतीय डाक विभाग ने देश के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रमुख डाक योजनाओं की सार्वभौमिक कवरेज सुनिश्चित करने के लिए फाइव स्टार विलेज स्कीम की शुरुआत की है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 122, किस देश ने विगत तीन दशकों में पहली बार भारत से चावल आयात किया है? तो 122 का सही जवाब है डी ऑप्शन, चीन ने जो है तीन दशकों यानी 30 साल पहले चावल आयात किया था भारत से, लेकिन अब जो है 30 साल बाद चीन ने पुनः भारत से चावल आयात किया है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा चावल निर्यातक देश भी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 123, प्रयोगशाला में विकसित चिकन मांस को विनियामक अनुमति देने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? तो 123 का सही जवाब है सी ऑप्शन, सिंगापुर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 124, विश्व का सबसे अकेला हाथी कावन को हाल ही में पाकिस्तान के किस देश में स्थानांतरित किया गया है? तो 124 का सही जवाब है सी ऑप्शन, कंबोडिया। पाकिस्तान की एक अदालत ने सरकार से कहा है कि पाकिस्तान की राजधानी में मौजूद एकमात्र हाथी कावन को कंबोडिया के 25,000 एकड़ में फैले अभयारण्य में स्थानांतरित किया जाएगा। यह स्थित चिड़ियाघर में उस हाथी को जंजीरों से बांधकर उसके साथ गलत व्यवहार किया जा रहा था। इस कारण से पाकिस्तान की अदालत ने यह निर्णय सुनाया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 125, किस राज्य में 12 तेंदुओं को सक्कर बाग जूलॉजिकल पार्क से ग्रीन जूलॉजिकल बचाव एवं राहत किंगडम में स्थानांतरित किया गया है? तो 125 का सही आंसर है बी ऑप्शन, गुजरात में। हाल ही में गुजरात के वन विभाग ने 12 तेंदुओं को जामनगर में एक निजी बचाव और पुनर्वास केंद्र में स्थानांतरित किया है। इन तेंदुओं को मनुष्य के साथ संघर्ष के दौरान जंगलों से पकड़ा गया था। साथ ही इन तेंदुओं को जूनागढ़ के सक्करबाग जूलॉजिकल पार्क से जामनगर में स्थित Greens zoological rescue and rehab rehabilitation kingdom में स्थापित किया गया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 126, किस राज्य ने दुआरे सरकार नामक आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया है? किस राज्य ने दुआरे सरकार नामक आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया है? तो 126 का सही जवाब है ए ऑप्शन, पश्चिम बंगाल ने यह कार्यक्रम शुरू किया है, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 127, C thirty two L H two के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? यह एक क्रायोजेनेटिक प्रोपेलेंट टैंक है। और दूसरा है इसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा विकसित किया गया है। तीसरा है यह 89 घन मीटर मात्रा में 5755 किलोग्राम प्रणोदक लोड कर सकता है। तो 127 का सही जवाब है डी ऑप्शन, तीनों ही कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 128, भारतीय डाक विभाग ने किस मंदिर के स्वामी प्रसादम को श्रद्धालुओं के घर तक पहुंचाने का करार किया है? तो 128 का सही जवाब क्या है? डी ऑप्शन, सबरीमाला मंदिर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 129, यूएसए वायु गुणवत्ता सूचकांक 2020 के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो सबसे प्रदूषित शहर विश्व का लाहौर है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 130, कीवी के लिए जैविक प्रमाणीकरण प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो कीवी के लिए जैविक प्रमाणीकरण प्राप्त करने वाला राज्य जो है अरुणाचल प्रदेश है, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 131, इंडियन ऑयल ने विश्व स्तरीय जिस प्रीमियम ग्रेड पेट्रोल ऑक्टेन 100 को लॉन्च किया है उसका नाम क्या है? तो 131 का सही जवाब है सी ऑप्शन, एक्सपी 100 नाम है उसका। इसे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा उत्तर प्रदेश की मथुरा रिफाइनरी में तैयार किया जा रहा है। कहाँ किया जा रहा है? उत्तर प्रदेश की मथुरा रिफाइनरी में एक्सपी 100 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 132, देवी अन्नपूर्णा की मूर्ति जिसे कनाडा से वापस लाने का उल्लेख प्रधानमंत्री मोदी ने किया था, किस शहर से चुराई गई थी? तो 132 का सही जवाब है सी ऑप्शन, वाराणसी से चुराई गई थी, सी ऑप्शन सही है। यह मूर्ति 18वीं शताब्दी की बताई जा रही है। मां अन्नपूर्णा की सदियों पुरानी मूर्ति कनाडा से वापस भारत लाई जा रही है। इस मूर्ति को 107 साल पहले 1913 में वाराणसी के एक मंदिर से चुराकर तस्करी के जरिए देश से बाहर भेज दिया गया था। अगला क्वेश्चन नंबर 133, किस नदी पर रामायण क्रूज टूर सेवा आरंभ की जाएगी? रामायण क्रूज टूर सेवा आरंभ की जाएगी। तो 133 का सही जवाब है सी ऑप्शन, सरयू नदी पर की जाएगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 134, जेब्रा फिश ने हाल ही में जीव वैज्ञानिकों का ध्यान क्यों आकर्षित किया है? तो 134 का सही जवाब है डी ऑप्शन, यह अपने क्षतिग्रस्त हृदय को पुनः उत्पन्न कर लेती है, इसलिए इस फिश ने जीव वैज्ञानिकों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 135, भाग्यलक्ष्मी मंदिर जो हाल ही में चर्चा में रहा किस शहर में स्थित है? तो ये भाग्यलक्ष्मी मंदिर जो है हैदराबाद। 135 का सही जवाब है ए ऑप्शन, भाग्यलक्ष्मी मंदिर हैदराबाद में स्थित है, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 136, दिसंबर 2020 में निम्नलिखित में से किसके द्वारा ग्रीन चारकोल हैकेथॉन का आयोजन किया गया? तो 136 का सही जवाब है सी, एनटीपीसी विद्युत व्यापार निगम द्वारा ग्रीन चारकोल हैकेथॉन का आयोजन किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 137, किस राज्य में 1 दिसंबर 2020 को अरुणोदय योजना औपचारिक रूप से प्रारंभ की गई? तो ये जो है असम सरकार द्वारा प्रारंभ की गई, डी ऑप्शन सही है। असम सरकार की अरुणोदय योजना महिलाओं के नेतृत्व वाले परिवारों और विशेष रूप से विकलांग व्यक्तियों को लाभान्वित करने के लिए उनतीस जिलों में शुरू की गई है। इस योजना की घोषणा राज्य सरकार ने बजट 2020-21 के दौरान ही कर दी थी और इसके लिए 2400 करोड़ रुपए के आवंटन की भी घोषणा की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 138, देव दीपावली 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है यह अयोध्या में मनाया गया और दूसरा है यह कार्तिक पूर्णिमा के दिवस मनाया गया, यह कथन तो सत्य है। पहली बार प्रधानमंत्री ने इस त्यौहार में भाग लिया, यह भी सही है। यह अयोध्या में नहीं वाराणसी में मनाया गया, इसलिए सी ऑप्शन सही है। ये क्यों मनाया जाता है? तो हिंदू मिथक के अनुसार इसी दिन भगवान शिव ने देवलोक पर हाहाकार मचाने वाले त्रिपुरासुर नामक राक्षस का संहार किया था, इसीलिए जो है इस त्यौहार को मनाया जाता है देव दीपावली को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, अट्ठाईस नवंबर 2020 को प्रधानमंत्री ने जिन तीन टीका निर्माण केंद्रों का दौरा किया उनमें से कौन सा केंद्र सम्मिलित नहीं है? तो भारत बायोटेक भी गए थे, सीरम इंस्टीट्यूट भी गए थे, जाइडस कैडिला भी गए थे, यानी डी ऑप्शन सही है। पेनेसिया बायोटेक नहीं गए थे वे, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 140, चीन ने ब्रह्मपुत्र नदी पर सुपर बांध बनाने की घोषणा की है, इस नदी को चीन में क्या कहा जाता है? तो 140 का सही जवाब है बी ऑप्शन, यांगत्ज़ी नदी कहा जाता है, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 141, सीएसीओ शासनाध्यक्ष परिषद की 19वीं बैठक के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है भारत ने इस बैठक की मेजबानी की, यह कथन सही है। प्रधानमंत्री मोदी ने इस बैठक की अध्यक्षता की, यह कथन गलत है। और तीसरा है एसीओ देशों के प्रधानमंत्रियों के स्तर पर एससीओ शासनाध्यक्ष परिषद की प्रतिवर्ष बैठक आयोजित होती है, यानी यह भी कथन सत्य है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पहला और तीसरा कथन सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 142, किस देश में नवंबर 2020 में अब तक का सबसे मजबूत चक्रवात गाती रिकॉर्ड किया गया?
तो 142 का सही जवाब है बी ऑप्शन, सोमालिया में ये आया था गति नामक चक्रवात। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 143, शोधकर्ताओं के अनुसार वैश्विक ताप वृद्धि की वजह से साइबेरियन प्राइमरोज विलुप्त हो जाएगा। साइबेरियन प्राइमरोज क्या है? तो ये एक प्रकार का पौधे की प्रजाति है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 144, किस जगह पर एआई एवं रोबोटिक्स टेक्नोलॉजीज पार्क स्थापित किया जाएगा? तो 144 का सही जवाब है सी ऑप्शन, बेंगलुरु में स्थापित किया जाएगा ये पार्क। अगला है क्वेश्चन नंबर 145, रायुगु क्षुद्र ग्रह से नमूना लेकर जापानी हयाबुसा 2 अंतरिक्ष यान किस देश में उतरा था? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, ऑस्ट्रेलिया में उतरा था, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 146, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दिसंबर 2020 में जय हिंद ब्रिज का उद्घाटन किया? तो जय हिंद ब्रिज का उद्घाटन जो है पश्चिम बंगाल में किया गया, सी ऑप्शन सही है। कब किया गया? सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में ये मजेरहाट पुल का नाम बदलकर जय हिंद पुल रखने का निर्णय लिया गया है ममता बनर्जी द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 147, किस संस्थान ने अर्बन क्वालिटी ऑफ लाइफ सूची जारी की है? तो 147 का सही जवाब है सी, आईआईटी बॉम्बे ने इसको जारी किया है। इसमें मुंबई जो है अर्बन क्वालिटी ऑफ लाइफ सूची में पहले पायदान पे है, मतलब कि सबसे अच्छे शहरों में मशहूर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 148, शहीद अशफाक उल्लाह खान प्राणी उद्यान जिसे हाल ही में मान्यता प्रदान की गई किस राज्य में स्थित है? तो ये जो है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थित है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 149, किस राज्य में रैट होल कोयला खनन हाल ही में चर्चा में रहा था? तो 149 का सही जवाब है सी, मेघालय में है ये रैट होल कोयला खनन क्षेत्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 150, नर्मदा लैंडस्केप पुनर्स्थापना परियोजना के क्रियान्वयन के लिए किसने आईएफएम भोपाल के साथ एक समझौता किया है? तो 150 का सही जवाब है बी, एनटीपीसी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 151, प्रधानमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना निम्न में से किसके लिए चलाई जा रही है? तो 151 का सही जवाब है बी ऑप्शन, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख के युवाओं के लिए प्रधानमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना चलाई जा रही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन, P S L V C fifty के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसने C M S zero one संचार उपग्रह लॉन्च किया, ये भी कथन सही है। इसे 17 दिसंबर 2020 को लॉन्च किया गया, ये भी सही है। ये पी एस एल वी की बावनी उड़ान थी, ये भी सही है, यानी डी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन, दिसंबर 2020 में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा गन्ना किसानों के लिए कितनी राशि की सहायता को मंजूरी दी गई? तो एक सौ तिरपन का सही जवाब है ए ऑप्शन, पैंतीस सौ करोड़ रुपए की सहायता प्रदान की गई गन्ना किसानों को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन, दो हज़ार तीस एशियाई खेलों की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? दो हज़ार तीस एशियाई खेलों की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो चौवन का सही जवाब है ए ऑप्शन, दोहा में होंगे जो है दो हज़ार तीस के एशियाई खेल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन, किस राज्य ने किसान कल्याण मिशन शुरू करने की घोषणा की है? किसान कल्याण मिशन उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू की है किसानों की आय दोगुनी करने के उद्देश्य से। इसे हर एक विधानसभा क्षेत्र में लागू किया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन, दिसंबर 2020 में किन तीन देशों के बीच चाबहार बंदरगाह के संयुक्त उपयोग पर त्रिपक्षीय वर्किंग ग्रुप की बैठक आयोजित हुई थी? तो एक सौ छप्पन का सही जवाब है डी ऑप्शन, भारत, ईरान और उज्बेकिस्तान के मध्य संयुक्त त्रिपक्षीय वर्किंग ग्रुप की बैठक की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन, दिसंबर 2020 में किन दो ग्रहों के अति नज़दीक आने की खगोल की परिघटना को महान संयोजन कहा गया था? तो एक सौ सत्तावन का सही आंसर है डी ऑप्शन, शनि और बृहस्पति नामक दो ग्रहों के आपस में करीब आ जाने की जो है घटना को ही महान संयोजन कहा गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन, हम्प बैक्ड महासीर जो हाल ही में चर्चा में थी किस नदी बेसिन में पाई जाती है? तो एक सौ अट्ठावन का सही जवाब है डी ऑप्शन, कावेरी नदी बेसिन में ये पाई जाती है। डी ऑप्शन सही है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ, किस राज्य में दिसंबर 2020 में हिमालयन सीरो को मानव ने पहली बार देखा? तो एक सौ उनसठ का सही जवाब है बी ऑप्शन, हिमाचल प्रदेश में देखा गया। दिसंबर 2020 में हिमालय के शीत मरुस्थल क्षेत्र में पहली बार हिमालयन सीरो को देखा गया। इसे हिमालयन प्रदेश की स्पीति में हर्लिंग गांव के पास देखा गया। हिमालयन सीरो एक बकरी, एक गधा, एक गाय और एक सुअर का संकर प्रतीत होता है। ये इसका पिक्चर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 160, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग ने विद्यालयों एवं कॉलेजों में कौन सा पीठ स्थापित करने का सुझाव दिया है? तो 160 का सही जवाब है सी ऑप्शन, कामधेनु पीठ स्थापित करने की सुझाव दिया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 161, किस सेवा में उत्कृष्टता के लिए प्रतिवर्ष मेघदूत सम्मान प्रदान किया जाता है? मेघदूत सम्मान प्रदान किया जाता है। तो 161 का सही जवाब है बी ऑप्शन, डाक सेवा में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए मेघदूत सम्मान दिया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ, डाक विभाग ने दिसंबर 2020 में किस नया पेमेंट ऐप का अनावरण किया है?
तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, डाक पे नामक एक ऐप का अनावरण किया गया है। इसे इंडियन पोस्ट ने लॉन्च किया है। डिजिटल लेन देन की शुरुआत की है डाक विभाग ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरसठ, किस राज्य में दिसंबर 2020 में प्रधानमंत्री ने हाइब्रिड नवीनीकरण ऊर्जा संयंत्र की नींव रखी है? तो ये हाइब्रिड नवीनीकरण ऊर्जा संयंत्र जो है गुजरात में चालू किया गया है। सी ऑप्शन सही है, जो है गुजरात के कच्छ के धोर्डो में इसको स्थापित किया गया है। और इसका कार्य क्या होगा? पीने योग्य पानी और जो है दूध प्रसंस्करण और पैकिंग के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंसठ, दिसंबर 2020 में अमेरिका ने किस देश को आतंकवाद की सूची वाले देशों की सूची से हटा दिया है? तो एक सौ चौंसठ का सही जवाब है डी ऑप्शन, सूडान को आतंकवाद की सूची से हटा दिया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ, चौदह दिसंबर 2020 को किस देश ने शहीद बौद्धिक दिवस मनाया? तो शहीद बौद्धिक दिवस बांग्लादेश में मनाया गया चौदह दिसंबर 2020 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासठ, दिसंबर 2020 में संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस देश पर रूसी एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा प्रणालियों की खरीद की वजह से आर्थिक प्रतिबंध लगा दिया था? तो यूएसए ने तुर्की पर प्रतिबंध लगाया था। तो यूएसए ने तुर्की पर प्रतिबंध लगा दिया था क्योंकि तुर्की एस फोर हंड्रेड सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल की बहुत अधिक मात्रा में खरीद कर रहा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सड़सठ, हिमगिरी जहाज के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? हिमगिरी जहाज के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तीन जहाज़ों में से यह पहला जहाज है, ये कथन सत्य है। दूसरा है इसका निर्माण मझगांव डाक शिप बिल्डर्स लिमिटेड द्वारा किया गया है, ये भी सही है। इस जहाज का जलावतरण हुगली नदी में किया गया, ये भी सही है, यानी डी ऑप्शन सही है, तीनों कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़सठ, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा गठित कौन सी कमेटी वैज्ञानिक नंबी नारायण मामला की जांच कर रही है? तो एक सौ अड़सठ का सही जवाब है सी ऑप्शन, न्यायमूर्ति डी के जैन कमेटी इसकी जांच कर रही है। वैज्ञानिक है नंबी नारायण, इन पर आरोप है कि इसरो में इन्होंने जासूसी की थी, इसलिए इनके लिए एक कमेटी सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्धारित की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 169, किस देश में सरकार के खिलाफ सैन इसिद्रो आंदोलन चलाया जा रहा है? तो 169 का सही जवाब है सी ऑप्शन, क्यूबा में ये आंदोलन चलाया जा रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 170, निम्नलिखित में से किसने विजन 2035 भारत में जन स्वास्थ्य निगरानी पर श्वेत पत्र जारी किया है?
तो नीति आयोग ने विजन 2035 में भारत की जनस्वास्थ्य निगरानी के तहत एक श्वेत पत्र जारी किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ इकहत्तर, वझाचल रिजर्व फॉरेस्ट जहां हाल ही में मिरिस्टिका स्वैम्प वृक्ष मेढक खोजा गया है, किस राज्य में स्थित है? तो एक सौ इकहत्तर का सही जवाब है डी ऑप्शन, केरला में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर, किस उद्देश्य से महाराष्ट्र सरकार ने महासरथ पोर्टल लॉन्च किया है? तो एक सौ बहत्तर का सही जवाब है दिव्यांगों को निःशुल्क उपकरण प्रदान करने के उद्देश्य से महासरथ पोर्टल को शुरू किया गया है महाराष्ट्र सरकार द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ तिहत्तर, यूनेस्को ने किस व्यक्ति के नाम पर क्रिएटिव इकोनॉमी के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा की है? तो एक सौ तिहत्तर का सही जवाब है सी ऑप्शन, शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर क्रिएटिव इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देने की घोषणा की है और शेख मुजीबुर रहमान जो है बांग्लादेश के रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर, वर्ष 2021 को यूनेस्को किस वर्ष के रूप में मना रहा है? तो यूनेस्को सतत विकास के लिए क्रिएटिव इकोनॉमी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मना रहा है 2021 को। अगला है क्वेश्चन नंबर एक सौ पचहत्तर, स्वाधीनता सड़क किन दो स्थलों या देशों को जोड़ती है? स्वाधीनता सड़क किन दो स्थलों को जोड़ती है? एक सौ पचहत्तर का राइट आंसर है बी ऑप्शन, बांग्लादेश और भारत को जोड़ेगी, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ छिहत्तर, सेंटर फॉर लैंड गवर्नेंस के अनुसार सभी 35 राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों में से महिलाओं को भूमि अधिकार प्रदान करने में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन से हैं? तो एक सौ छिहत्तर का सही जवाब है डी ऑप्शन, लक्षद्वीप और मेघालय जो है सर्वश्रेष्ठ राज्य है जिन्होंने महिलाओं को भूमि का अधिकार प्रदान किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 177, तीनों सेनाओं थल सेना, नौसेना और वायुसेना में सेवा देने वाले एकमात्र अधिकारी जो दिसंबर में 100 वर्ष के हो गए वे कौन हैं? तो उनका नाम जो है कर्नल पृथ्वीपाल सिंह गिल है। बी ऑप्शन सही है। उन्होंने दूसरे विश्व युद्ध में भी जो है भारत का नेतृत्व किया था और 1965 में हुए इंडो पाक युद्ध में भी उन्होंने हिस्सा लिया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 178, भारत की पहली स्वदेशी एम आर एन ए टीका का क्या नाम है जिसे भारतीय औषधि नियंत्रक ने परीक्षण की अनुमति प्रदान की है?
तो उसका नाम है H G C O nineteen. B option सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 179, किसे वर्ष 2020 का रामानुजन युवा गणितज्ञ पुरस्कार प्रदान किया गया है? इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, कैरोलिना अराजुओ को रामानुजन युवा गणितज्ञ पुरस्कार प्रदान किया गया है और ये ब्राजील के रहने वाले हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 180, किस राज्य में सहयोगिनी मातृ समिति का पुनर्गठन किया गया है? सहयोगिनी मातृ समिति का पुनर्गठन मध्य प्रदेश में किया गया है, ए ऑप्शन सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर 181, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दिसंबर 2020 में जय हिंद ब्रिज का उद्घाटन किया? तो जय हिंद ब्रिज का उद्घाटन पश्चिम बंगाल में किया गया, सी ऑप्शन सही है। फोर्ब्स 2020 की सूची के अनुसार विश्व की सर्वाधिक शक्तिशाली महिला कौन है? तो इसका सही आंसर है सी ऑप्शन, एंजेला मर्केल है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरासी, किस संस्थान ने क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन प्रौद्योगिकी विकसित की है? तो इसको विकसित किया है डीआरडीओ ने, सी ऑप्शन सही है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरासी, दिसंबर 2020 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भूश्री एवं भूमित्र नामक मशीनों का अनावरण किया है? तो एक सौ चौरासी का सही आंसर है बी ऑप्शन, कर्नाटका ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ पिचासी, दिसंबर 2020 में सिंधु घाटी सभ्यता पर प्रकाशित अध्ययन में क्या नया तथ्य सामने आया है? तो चार कथन दिए हुए हैं, चारों में से एक सत्य है। तो पहला ही कथन सत्य है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मांसाहारी थे, ये ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 186, किस संगठन को वर्ष 2020 के लिए संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो हेल्प एज इंडिया को संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार प्रदान किया गया है, बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 187, आंध्र प्रदेश में शुरू की गई जगन्ना जीवन क्रांति योजना के तहत क्या वितरित किया जाएगा? तो इसके तहत जो है गरीब लोगों को भेड़ और बकरियां वितरित की जाएंगी, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 188, निम्नलिखित में से किसे Time person of the year 2020 घोषित किया गया है? तो टाइम मैगजीन में उनकी फ़ोटो छपी थी। तो अभी हाल ही में निर्वाचित होने वाले, शपथ लेने वाले अमेरिका के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति जो बाइडन एवं कमला हैरिस को Time person of the year 2020 घोषित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 189, मध्य प्रदेश के किन दो शहरों को यूनेस्को विश्व विरासत शहरों की सूची में सम्मिलित किया गया है? तो बहुत पुराना क्वेश्चन हो गया है, ग्वालियर और ओरछा को सम्मिलित किया गया है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 190, किस खेल आयोजन को वर्ष 2024 के पेरिस ओलंपिक खेलों में शामिल करने की घोषणा की गई है?
तो इसमें जो है 2024 में होने वाले पेरिस ओलंपिक में ब्रेक डांसिंग जो है सम्मिलित किया गया है। बी ऑप्शन सही है। अगला है क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यानवे, आत्मनिर्भर भारत योजना के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है? इसे जो है 9 दिसंबर 2020 को लॉन्च किया गया। ये कथन सत्य है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ मामलों में कर्मचारियों के 12% अंशदान और नियोक्ताओं के 12% अंशदान योगदान का भुगतान करेगी। यह भी कथन सत्य है। इस योजना का उद्देश्य औपचारिक और अनौपचारिक दोनों क्षेत्रों में रोजगार को बढ़ावा देना है। ये कथन गलत है क्योंकि इंसेंटिव क्रिएशन के लिए इस स्कीम को लागू किया गया है, तो इसलिए यही सही है। भारत सरकार नए कर्मचारियों के संबंध में दो साल के लिए सब्सिडी प्रदान करेगी, ये भी सही है। तो गलत के लिए पूछा गया तो सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन नंबर 192, किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने ऐसी विशिष्ट सामग्री विकसित की है जो कुशलता से नम हवा से पानी का संचयन कर सकती है? तो 192 का सही आंसर है C option, IIT Guwahati. Next है क्वेश्चन नंबर 193, चीन एवं नेपाल की संयुक्त घोषणा के अनुसार माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई कितनी है? तो माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरानवे, किस राज्य के रामनगर वन खंड में सरीसृपों एवं लघु जानवरों को सड़क दुर्घटनाओं से बचाने के लिए इको ब्रिज का निर्माण किया गया है? तो इको ब्रिज का निर्माण जो है उत्तराखंड में किया गया है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ पचानवे, महाराष्ट्र में किसके खिलाफ ऑपरेशन ब्लैक फेस आरंभ किया गया है? तो ऑपरेशन ब्लैक फेस जो है बाल यौन उत्पीड़न को रोकने के लिए शुरू किया गया है, डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ छियानवे, शहीद अशफाक उल्लाह खान प्राणी उद्यान जिसे हाल ही में मान्यता प्रदान की गई किस राज्य में स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थित है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तानवे, रयुगु क्षुद्र ग्रह से नमूना लेकर जापानी हायाबुसा सेकेंड अंतरिक्ष यान किस देश में उतरा था? तो ये जो है ऑस्ट्रेलिया में उतरा था, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठानवे, निम्नलिखित में से किसने इतिहास के लिए पेन हेसेल टिल्टमैन पुरस्कार 2020 जीता है? तो किसने जीता है? सी ऑप्शन सही है, अनीता आनंद ने ये पुरस्कार जीता है, सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 199 और आज का अंतिम क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 के संदर्भ में कौन से कथन सत्य हैं? यह सूचकांक सत्तावन देशों एवं यूरोपीय संघ के जलवायु संरक्षण प्रदर्शन मूल्यांकन एवं तुलनात्मक अध्ययन को प्रस्तुत करता है। यह कथन सही है। और अगला है, इस सूचकांक में नॉर्वे शीर्ष स्थान पर रहा है।
नॉर्वे शीर्ष स्थान पर रहा है, ये कथन गलत है, जबकि नॉर्वे जो है आठवें पायदान पर रहा है और स्वीडन जो है चौथे पायदान पर रहा है। इस सूचकांक में भारत की दसवां रैंक प्राप्त हुआ है और इससे पहले जो है नौवां रैंक प्राप्त हुआ था, तो इसलिए कथन बी सही है, जो है तीसरा और पहला सही है, इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे दिसंबर के करंट अफेयर के 199 क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। इसी तरीके से हम लोग हर महीने के 30 या 31 तारीख को जितने भी क्वेश्चन बनेंगे मंथ के एमसीक्यू प्लस डिस्क्रिप्शन लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, सारा करंट अफेयर यहीं पे उपलब्ध है। तो आप लोग पढ़ते रहिए और आगे बढ़िए। Thank you for watching Examophobia. धन्यवाद।
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।